हलो दोस्तो कैसे हो आप सब दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको अन्बोक्सिंग करके बताने वाला हूँ बीट एक्सपी वेगा एक्स स्मार्ट वाच का जो क्याती है बीट एक्सपी नाम की एक कमपनी की तरफ से और ये कुछ टाइम पहले ही लॉंच हुई है और इसकी जो लॉंच प्राइस थी वो थी 23 रुपए यानि कि 2299 रुपए में ये फ्लिप काट पर मिल रही थी और मैंने इसे 2299 रुपए की प्राइस में ही ओडर किया था अभी के वक्त इसकी प्राइस 3000 और किती हो सकता बाद में जो इसकी प्राइस और भी बढ़ जाए कब से पहले बात कर लेते हैं कि इसके बॉक्स को पर क्या क्या मैंसन हो रहा है याँ पर 1.43 इंच का सुपर M.OLED डिस्पले मिल जाएगा जिसकी PPI भी का पी अच्छी एफोर्ट 66 बाइफोर्ट 66 इसमें Bluetooth कोलिंग का सपोर्ट मिल जाता है वायरलेस चार्जिंग का सपोर्ट भी मिल जाता है GPS का भी जो है फंक्शन इसमें देखने को मिल जाएगा मतलब स्मार्टपून का जो GPS यूज़ करेगा यह स्मार्ट वाच वो इसके अलाव इसमें AI Voice Assistant का सपोर्ट भी देखने को मिल जाएगा पीछे की तरब भी इसमें कुछ मेंसन कर रहा हा Heart Rate Monitoring, Plurret Pressure Monitoring, Custom Watch Face भी भी इसमें है IP68 की जो Water Rating देखने को मिल जाएगा और Notification वाला जो भी सिस्टम इसमें देखने को मिल जाएगा जारा जार रुपे की जो MRP दे रखी है तो MRP कुछ जादे ही दे रखी है वोक्स को बार निकालोगे तो इस तरह की जो Packing है देखने को मिल जाती है यहाँ पर इसको सबसे बहुता देते है तो उसके लिए अलग स्टाइल में जो है स्टिकर दे रहे है और इसके साथ में इसमें कुछ warranty card भी है और warranty card के साथ इसमें एक और card मिलता है discount coupon मैं आपको बताता हूँ काँ से मिलेगा हाँ इसके साथ आपका जो है 5 रुपे का जो discount coupon मिल जाता है लेकिन इसको यूज करने के लिए कुछ conditions है जो इसको यूज करना है उसके लिए आपर सारा setup दे रहा है तो इसको भी रख देते हैं सैड में अब बात कर लेते हैं में smart watch की तो जो smart watch है कुछ इस तरह की packing के साथ आएगी यापर इसको निकालने के कुछ इस करते है वैसे मैंने इसे setup कर रखा है एक बार और आपको दिखाने के लिए वापस है इसे वापस में box में डाल दिया था तो इसे sticker को आपको हटा देना इस तरह से और अभी ये on हो रुकी है और पीच्छे का जो setup है वह भी इसमें आपको देखने को मिल जाता है के लाब बात करें तो इसके अंदर आपको एक wireless charger मिल जाता है इसके अंदर इस तरह का कुछ white color में और ये जो मैंने यूज़ करके देखा था काफी अच्छा charger है लेकिन यहाँ पर जो magnet है इतना strong नहीं मैंने इसे यूज़ किया था तो इसका जो magnet है किसी भी तरह से powerful नहीं है बस यह है कि wireless charger है तो इन सब चीज़ों को मैं साइड में रख देता हूँ तो मैंने इसे जैसे पहली बार इसे unbox किया था तो मुझे काफी जो अच्छा feel आ रहा था क्योंकि इसका एक main reason यह हो सकता है कि यह जो dial है यह round dial में आता है और इसका जो strap है वो भी काफी अच्छी quality के है और काफी मजबूत है ऐसा मुझे लगता है और पीछे के तरब आपको glossy finish देखने को मिल जाएगा side में आपको metal body देखने को मिल जाती और इसका जो display काफी अच्छी quality का मुझे लग रहा है क्योंकि इसमें जो amoled panel यूज किया है और इसका जो touch है वो भी काफी smooth लग रहा है इसके लावा आपको इस तरह से कुछ interface देखने को मिल जाता है तो उपर की तरब से shortcuts बगेरा और नीचे के तरब से आपको notification देखने को मिल जाएंगे साइड से इस तरह से करोगे तो कुछ external जो shortcut होते है वो भी इसमें देखने को मिल जाते है इसके लावा menu में जाने के लिए आपको ये वाला उपलवार जो बटन दबाना बढ़ता है और इस तरह का जो menu आपको देखने को मिल जाएगा और इसमें एक और चीज अच्छी है कि इसमें जो है ये जो crown बटन है functional crown बटन है इस तरह से आप इसे use कर सकते हो जैसे भी है चाहो और इसके लावा आपको watch face भी change करना तो इससे गुमा के आपको जो भी watch face लगाना वहा लगा सकते हो और डायट के लिए चेंज करना चाहते हो इस तरह से tap करके आप यह से change कर सकते हो और इसमें एक साथ बहुत सारे inbuilt watch face देखने को मिल जाएंगे इस तरह से तो यह जो चीज है काफी सही है और secondary जो बटन है यहाँ पर यह sports mode के लिए है इसको दबाते हैं आपका जो भी sports mode set कर रहे हैं वो सारे option इसमें देखने को मिल जाएंगे जिसे भी आप यूज करना चाहो कर सकते हो आपको तीन तरह के always on display मिल जाएंगे जिसमें दो टाइप के जो है डिजिटल है और एक अनालोग है तो आप गर इसे चाहो तो यूज कर सकते हो और यहाँ पर shortcuts में भी आपको यह सारे चीज़े देखने को मिल जाएगी इसके लाव आपको अगर बात करें तो इसमें आपको और भी चीज़े मिल जाएगी जैसे contact इसमें आप सेव कर सकते हो और मैंने देखा इसमें आप maximum 20 contact जो है सेव कर सकते हो और इसमें stress monitoring, sleep monitoring, blood pressure, spo2, breathing exercise, notice जो की notification आते हैं आते हैं आपके smartphone में alarm, music, control, weather, camera control भी यहां से कर सकते हो, find one phone का जो option है, stop watch है, timer है, world clock भी है, यह सारे option इसमें एक smart watch के अंदर आपको देखने को मिल जाते हैं जो की काफी सही चीज़े, 300 रुपे की price के साब से हो, 3000 रुपे के साब से देखा जाए तो भी खापी सही और इसमें अगर एक और चीज़ मैंने नोटिस की दोस्तों कि अगर आप इसमें always on display को अगर use करते हो, तो उस वक्त आपका जो raise to wake वाला feature वो काम नहीं करता है, इस तरह से अगर करोगे तो इसका जो display on नहीं होता है, always on mode में रहता है, जैसा कि अभी भी यह on इसी mode में रह अगर आप चाहते हो यह वाला feature काम करें तो आपको always on display को बंद रखना पड़ता है, तो यह चीज़ मुझे इसमें कमी लगी, दूसरी कमी यह है कि इसमें आपको कहीं पर जो torch का option मेर को देखने को नहीं मिलाई, ना तो उपर notification वाले shortcut वाले area में इस तरह से नहीं इसके menu के दिया है, जबकि flip card पे ऐसा कोई भी mention नहीं कर रहा है, यह जो smart watch है मुझे काफी सही लगी, first impression में, और मैंने इसे भी अच्छे से टेस्ट तो नहीं किया है, कि इसके जो sensor से किस तरह से काम करते, इसके battery कितनी अच्छी चल जाई, लेकिन look और feel की साब से यह जो smart watch है काफी अच्छी है, किसी भी तरह से आपको 3000 रुपे की smart watch लगती नहीं, इसके कह सकते कि आपको 5000 रुपे की smart watch खरी दी है, और इसका build quality मुझे काफी solid लग रहा है, वेट में थोड़ा heavy है क्योंकि इसमें metal यूज किया है, मैंने इसे दिन बर पहन कर रखा और मुझे किसी भी तरह comfortable जैसा कुछ फिलनी हुआ, पूरी तरह से आपको comfortable लगेगी, जबकि इसका weight heavy है, उसके बावजूद भी, तो ये चीज मुझे इसमें सबसे बढ़िया लगी हो, देखते कि आने वाले time पर एक इस तरह से perform कर पाती है, और इसका आपको एक अच्छा सा review बना के भी दे दू होंगा और मुझे आपका support मिलता रहे।